तो वेलकम बेक गई, तुम्हारा स्वागत है, एक और वीडियो में जहाँ पर हम बात करेंगे बेस्ट एक्सपोर्ट सेटिंग्स फोर यूड्यूब या फिर कोई भी तुम्हारा प्रोजेक्ट उसके लिए तुम्हारे पास फिरी में परोजेक्ट उपन है, तुम्हारा प्रोजेक्ट उपन है, तुम्हें दबाना है कमांड M या कंट्रोल M, उसके बाद तुम्हारे पास इस तरह के ऑप्शन आ जाएंगे, यहां पर तुम पहले तो फाइल नेम डाल दो, बेस्ट एक्सपोर्ट होगी, और एक अगर तुम किसी को भेज रहे हो, ड्राइपर या फिर थोड़ी हाई क्वालिटी दिखानी है, तो वो फाइल साइज भी बड़ा होगा, और क्वालिटी भी अच्छी होगी, बट अगर तुम कंपेर करोगे, दोनों को तो जाधा फर्क नहीं होगा, बस यह म हम बात कर लेता है, इस हवाली पे, जहाँ पर तुम्हें फाइल साइज थोड़ा कम देखने को मिलेगा, तो सबसे पहले तुम्हें जाना है कस्टम पर, तो यहाँ पर तुम्हें चूज करना है अपनी वीडियो क्वालिटी से, अगर तुम्हारी वीडियो 4K में है, तो 4K यहाँ से वो कर सकते हो तुम्हें अभी के लिए मैं 1080p चूज करता हूँ, उसके बाद format में जाना है तुम्हें और यहाँ डालना है h.264, फिर यहाँ पर तुम्हें बहुत सारे options मिल जाएंगे, तुम्हें आना है वीडियो वाले option पर, यहाँ पर तुम्हें देख लेना ह नीचे आजाओ, यह सब कुछ ऐसे ही छोड़ देना है, यह high पर होगा, यह 4.2 हो जाएगा तुम्हारा, जैसे ही तुम preset यह वाले लगा दोगे, अब इसके बाद मैं क्या चेंज करता हूँ, मैं अपना VBR 1 ही रखता हूँ यहाँ पर, और target bit rate कर देता हूँ 40, 1080p के लिए क तुम्हें करना है, target bit rate 40, अगर तुम कर रहे हो 4K, तुम्हाँ पर तुम कर सकते हो 80, बाकि इन सम्में audio में तुम्हें कुछ चेंज नहीं करना है, 48,000 होगा, 320 होगा, यह सब ऐसी छोड़ देना है, दूसरा option, अगर तुम्हें किसी को file भेजनी है, थोड़ा ऐसा बताना है कि यह बहुत ही high quality render है, और बड़ा size है, बस वो वीडियो का थोड़ा बड़ा size हो जाएगा, quality देखने में वैसी सी लगेगी, उसके लिए तुम्हें जाना है यहाँ पर, और चूज करना है, apple pro res 422 HQ, अगर तुम्हें यहाँ पर नहीं दिख रहा, तुम्हें नीचे scroll करना ह होगी, तुम्हारा quick time खुदी select हो जाएगा, फिर तुम्हें यहाँ पर settings देख लेनी है, सही है, सही है, बिल्कुल, यहाँ पर दुबारा से check कर देना है, render at maximum depth, use maximum render quality, और बाकी कुछ change नहीं करना है, यहाँ पर फिर से दुबारा export कर देना है, और यह है तुम्हारी दो best export settings in Premiere Pro, विडियो पसंद आई तो वडियो को like करो, share करो, जो करना है करो, बैस वो button दब जाना चाहिए, कर लिया भाई, एक महान रोस्टर को copy,